दोस्तो लिंग का साइज बहुत मैंटर करता है क्योंकि दोस्तो जब भी आप मुस्त जनी हस्त मेथुन जादा कर लेते हैं तो उस वक्त तो आपको एहसास नहीं होता कि इससे क्या नुकसान हो सकता है लेकिन उससे दोस्तो आपकी नसे कमजोर हो जाती हैं लिंग की नसों के अंदर खून का दोर पूरी मातरा में नहीं रहता जिसकी वजह से आपके नफस की गिरौत नहीं हो पाती लंबाई और मोटाई नहीं बढ़ पाती है और इसी वजह से आप अपने पार्टनर को पूरी तरह से संटुष्ट नहीं कर पाते हैं और सिर्फ ऐसा नहीं है कि लिं निकल जाना जादा से जादा देर तक आपका वीरिये ना रुपाना इस तरह की दिक्कते भी आपको हो जाती है आज की इस वीडियो में एक ऐसा तिला बताएंगे जिसका इस्तेमाल करके आप अपने लिंग के साइज को बढ़ा सकते हैं उसकी लंबाई को और मोटाई को ब हो जाएंगी तो चल्यए दोस्तों शरू करते हैं इसके लिए आपको पुछ चीजों की जरृत होती है जिसमें पहली चीज है जाएफल ये आपको पिचास ग्राम लेनी है उसके बाद है लॉआंग ये भी आपको प Simpson ग्राम लेना है उसके बाद है ये पिस ऐर हैं आकरकरा ग्राम उसके बाद है बीर बहुटी ये भी आपको लेना है 50 ग्राम उसके बाद है डाल चीनी ये भी आपको लेना है 50 ग्राम और उसके बाद है रोगने जैतुन ये आपको लेना है 100 ग्राम ये सारी ही चीजें आपको मार्केट से पंसार के दुकान से आसाने से मिल जाएंग जब आप ये सारी चीजे मार्किट से ले आएं उसके बाद आप जाइफल, जॉंक, लॉंग, अकरकरा, खरातीन, जल्वित्री, बीर बहुती, दाल चीनी आप इन सभी चीजों का अलग अलग बारीक सफूफ तयार कर लें चूरन तयार कर लें उसके बाद आप ये जो जैतून का तेल है आपके पास, आप उसको फाइफैन में डालिए, उस फाइफैन को गैस पर रखिए, गैस का अन करिए और जब ये गरम हो जाए तो फिर उसके अंदर इस चूरन को डाल दीजिए और फिर उसको अच्छे से बॉइल होने दीजिए, जलने दीजिए, जिब ये बिल्कुल सुर्ख हो जाएगा, जो चूरन है वो बिल्कुल लाल हो जाएगा, फिर आप इसको नीचे उतार लें गैस से, और उसको ठंडा कर लें तेल को, और उसके बाद आप इसको किसी कपड़े की मदस से च्छान लें, किसी शीशी के अंदर भर कर रख लें, अब ये दवाई, ये तेल आपका बनकर तयार हो चुका है, अब आपको इसका इसका इस्तेमाल दिन में एक बार करना है, किसी भी वक्त आप कर सकते हैं, सुबह में या फिर शाम में, इस्तेमाल करने का तरीका यही है, कि चार से पाँच मुन्द लेकर ये बाहर ना आ जाए, इस तरह से जब आप इसका इसका इस्तेमाल करेंगे, तो ये नसो के अंदर खोन के दोर को सही करेगा, सकती और कड़कपन पैदा करेगा, लूज रहने की जो दिक्कत है, एक बार कर लिया, दोबारा नहीं होता, दोबारा नहीं कर पाते, दोबारा वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी का बेटन जरूर दबाएं, तो चलिए दोस्तों मिलते हैं और नहीं वीडियो के साथ, अब तक के लिए जैएं